हेलो दोस्तों, आ गई हूँ आप लोगों के लिए algebra की एक नई वीडियो लेके। इससे पहले हमने एक वीडियो की है बिल्कुल बेसिक, जिसमें मैंने ए प्लस बी का होल स्क्वायर यूज़ करना सिखाया है, तो जाकर देख लेना। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक भी कर देना। आइए समझते हैं ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे करने वाले हैं। देखो पे आपको दे रखा है three x plus one by two x बराबर में चार है, तो हमसे पूछ लिया गया nine x square plus one by four x square बताओ। ठीक है, अच्छा हड़बड़ी नहीं मचानी है, क्या करना है सबसे पहले देखो। अच्छा ये देखो ध्यान से, इधर थ्री एक्स था, इधर है मेरा नाइन एक्स स्क्वायर, इसका मतलब स्क्वायर हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। इधर भी तुम देखो वन बाय टू एक्स, इधर बन गया one by four x square, तो इसका मतलब ये भी स्क्वायर हो गया। इसका मतलब मेरा यहाँ पे लगेगा स्क्वायर का फॉर्मूला। क्या लगेगा इधर मेरा स्क्वायर का फॉर्मूला। बहुत अच्छे, स्क्वायर का फॉर्मूला लगाना है। देखो स्क्वायर का फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर में A square plus B square plus में टू ए बी। अच्छा मैं अब आपको सिंपल बता दूं, मैंने पीछे भी बताया था, इसको हटा दो एक बार। स्क्वायर पूछा सिंपल, इसको क्या करो, इसका स्क्वायर कर दो, इसका स्क्वायर कर दो सोलह, और माइनस में क्या होता था two A B, two A B हम बोलते थे कि भाई सीधा माइनस टू कर दो, लेकिन मैंने बताया था इधर टू ए बी छिपा हुआ है, ये ए बी जो है ना ये मेरा छिपा हुआ है जो कि दिखता नहीं है। ठीक है, आज मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पे ध्यान रखना है क्या टू ए बी। ठीक है, सोलह माइनस टू ए कौन होता था हमारा थ्री एक्स, बी कौन है भाई हमारा वन बाई टू एक्स। तो देखो एक्स से तो एक्स पहले ही उड़ जाएगा, टू से टू उड़ गया, तो इसका आंसर आ गया मेरा सोलह माइनस तीन जो कि आ गया तेरह, जो कि आ गया तेरह। समझ में आया? बोलो समझ में आया? नहीं आया? कोई दिक्कत नहीं है, इसका मैं बेसिक दिखाती हूँ आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखो इसका बेसिक अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, देखो क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो कि होता है A square plus B square plus two A B. ठीक है, अच्छा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, अच्छा ये देखो ये मेरा ए है, ये मेरा बी है, ये बात आपको पता है अच्छे से, बिल्कुल पता है। ए प्लस बी बराबर में चार दे रखा, तो क्या इधर मैं चार का स्क्वायर लिख दूं तो आप लोगों को तकलीफ तकलीफ होगी? बोलो तकलीफ होगी? नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी और होनी भी नहीं चाहिए। A square plus B square मतलब कि तीन एक्स का स्क्वायर बोले तो नाइन एक्स स्क्वायर, बी का स्क्वायर बोले तो वन बाई टू एक्स का स्क्वायर मतलब कि one by four x square plus में टू ए कौन है मेरा थ्री एक्स है, थ्री एक्स है, और बी कौन है मेरा वन बाई टू एक्स है। देखो इसको इधर ही रखो, यही तो निकालना है, इसको इधर रखो। Nine x square plus one by four x square, इस पूरे को उठा के इसके पास ले चलो तो ये बनेगा सोलह का स्क्वायर माइनस दो गुना थ्री एक्स गुना one by two x, x से एक्स उड़ा, टू से टू उड़ा, तो मेरा क्या आ गया, सॉरी सोलह का स्क्वायर नहीं सोलह है, तो ये आ गया मेरा सोलह माइनस तीन जो कि आ गया तेरह।
यही तो मैंने पहले निकाला था। तो ये बात ध्यान रखना, जब भी आपको दिखे कि स्क्वायर हो गया तो स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देना, ठीक है। इसका मतलब जो भी गिवन है उसका कर देना स्क्वायर, उसका कर दिया square, minus two A B होता है। खाली खाली टू कब कब घटाते हैं, खाली टू कब घटाते हैं, जब ये और ये बिल्कुल सेम होता है, ये और ये बिल्कुल सेम होता है, क्योंकि सेम होने की वजह से अगर ये भी थ्री एक्स और ये भी वन बाई थ्री एक्स होता तो ये कट जाता है, इसलिए बोलते हैं कि सीधा दो घटाओ मेरे भाई। लेकिन जब ये सेम नहीं है, सेम नहीं है तो आपको ये स्टेप करना पड़ेगा। कौन सा step, minus two A B वाला। समझ में आया, समझ में आया, ठीक है, और अच्छे से समझ में आएगा। अगला क्वेश्चन देखो, देखो अगला क्वेश्चन है five x plus one by two x बराबर में है सात, तो बताओ आप कि twenty five x square plus one by four x square क्या होगा। फटाफट अपनी कॉपी में फटाफट वीडियो पॉज करके फटाफट सॉल्यूशन करो। देखो फटाफट हम सबसे पहले क्या देखेंगे कि हाँ भाई ये देखो मेरे को स्क्वायर दिख रहा है साफ साफ कि हाँ इसका स्क्वायर कर दिया गया कहीं ना कहीं, तो मैं भी स्क्वायर कर दूं फटाफट, हम भी क्यों लेट करें, ठीक है। तो जो गिवन है उसका कर दो square, minus two A B. अब ये एक्स कटना ही आप लोगों को पता है, तो क्यों लिखना, सिंपल लिखो ना, पाँच बाई दो लिखो, कोई दिक्कत होगी नहीं। इस टू से टू उड़ जाएगा, बिल्कुल उड़ जाएगा। तो फोर्टी नाइन माइनस फाइव करने में कोई तकलीफ नहीं, फोर्टी फोर आंसर आ जाएगा। बोलो जरा, फोर्टी फोर आंसर आ जाएगा। कितनी देर में हुआ बताओ, कितनी देर में हुआ, बिल्कुल जल्दी से हो गया। एक और सॉल्यूशन, एक और क्वेश्चन करो, उसका सॉल्यूशन करो। Six x plus one by four x बराबर में है आठ, तो मेरे को बताओ कि thirty six x square plus one by सोलह एक्स स्क्वायर क्या होगा, क्या होगा, ठीक है। देखो सिंपल फटाफट सबसे पहले देखेंगे ये स्क्वायर हुआ, बिल्कुल दिख रहा है मेरे को, स्क्वायर हुआ, बिल्कुल दिखा मेरे को, ठीक है। स्क्वायर कर दो, तो क्या करूंगी, आठ का स्क्वायर माइनस में टू, ए के नाम पे है मेरे पास सिक्स एक्स, एक्स कट ही जाएगा फोर एक्स, ठीक है, और इधर है मेरा फोर, इधर ये गया टू पे, इधर ये गया तीन पे, तो चौंसठ माइनस तीन जो कि आ गया इकसठ। समझ में आया? बोलो समझ में आया क्या? कहीं पे आप लोगों को तकलीफ लगी? बोलो तो जरा, कहीं कोई तकलीफ लगी? नहीं, बिल्कुल। एक और लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, फिर आपका ये वाला टाइप खत्म हो जाएगा, ठीक है। Four x plus one by five x बराबर है आठ के, तो मेरे को बताओ कि सोलह x square plus one by पच्चीस एक्स स्क्वायर क्या होगा, क्या होगा, ठीक है, ये आपको बताना। अब तो आप माहिर हो गए हैं बिल्कुल। आठ का स्क्वायर कर देंगे फटाफट, इधर लिखेंगे टू और इधर लिखेंगे चार और नीचे में पाँच। अब तो ये कट नहीं रहा है, तो क्या हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस आठ बटे पाँच कर दो, तो क्या चौंसठ माइनस वन बाई सिक्स नहीं आ जाएगा, माइनस वन बाई सिक्स, जो कि हो जाएगा आपका सिक्सटी टू पॉइंट फोर।
सिक्सटी टू पॉइंट फोर, ये मेरा आंसर हो गया। कोई तकलीफ, कोई तकलीफ हुई इधर बताओ, कोई तकलीफ समझ में आया? अगर आप लोगों को ये टाइप समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब तो आपको कर ही लेना है, ठीक है। और कोई डाउट रह गया कहीं पे भी तो मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं उसका आपको जवाब नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगी, नहीं तो कमेंट सेक्शन में पॉसिबल होगा तो कमेंट सेक्शन में बता दूंगी, ठीक है। तो अभी के लिए यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। तो तब तक के लिए tata bye bye and thank you so much for watching.